मैं अपने YouTube setup में मातरचारी प्रोडक्ट का यूज करता हूँ जिसका टोटल कोश्ट है हेलो गैस मैं विशानी साथ टेकनी साथ पर आप सो का स्वागत है आज मैं आप सो को मैं अपने YouTube setup के बारे में बात करने वाला हूँ और मैं अपने YouTube setup में किन-किन प्रोडक्ट का यूज करता हूँ वो सब आप सो को बताने वाला हूँ तो अगर आप सो को मेरे YouTube setup के बारे में जानना है तो आप सब इस वीडियो के end तक बने रहे हैं जिससे कि आप सो को पता चल जाएगा कि आप सब अपने YouTube setup में किन-किन प्रोड़क्ट का यूज कर सकते हैं सबसे पहले मैं बता दूँ कि मैं अपने YouTube setup में जो भी प्रोड़क्ट का यूज कर रहा हूँ उसका link में डिक्सेशन बॉक्स में दे चुका हूँ वहाँ से आप सब जाके बाई कर सकते हैं वैसे मैं ये बता दूँ कि मैं ये वीडियो अपने यादगार केलिए बना रहा हूँ क्यूंकि मुझे ये याद रहा है कि मैं किस YouTube setup पर पहले वीडियो बना रहा था और आपसों का सोपोर्ट रहा तो मैं इससे ज़्यादा अच्छा सेटप पर अपना वीडियो सूट कर रहा हूँगा फीचर में सबसे पहले मैं बता दू कि मैं अपना वीडियो कि इस जगा पर सूट करता हूँ यह मेरा घर का छट है जो कि लिल्टर तक हो चुका है और उस पर ऊपर में चदरा रखा हुआ है और नीचे में देख सकते हैं कि मैं अपना वीडियो सूट करता हूँ और यहाँ पर टेबूल है जो कि भाया यहाँ पर अपना ट्यूशन क्लास लेते हैं और जो कि दोनों टेबल को इस साइड कर देते हैं और दो टेबल इससाई होता है, जिस पर मैं अपना माइक जो ऐटाच कर देता हूं जिसे की माइक भी रखा जाता है इस टेबल पर बे। Basically मैं अपने YouTube वीडियो बनाने के लिए छट का यूजर करता हूं और आम मैं बात करता हूं कि मैं अपने यूट्यूब वीडियो सूठ करने लिए किस ट्राइपोड का यूज करता हूं मैं अपने वीडियो सूट करने के लिए इस ट्राइपोट का यूज करता हूँ जो कि डिजी टेक का ट्राइपोट है डिजी टेक डिटी आर 550LW जो कि काफी अच्छा ट्राइपोट है इसमें आप सोको काफी अच्छा लाइट वेट भी देखने को मिल जाता है जो कि लगभग आप सोको हाप केजी या वन केजी के अप्रोक्स है जो कि काफी अच्छा इसमें आप सो को वेट भी देखने को मिल जाता है और इसमें आप सो को होजेंटर वर्टिकल करने के लिए भी इसमें आप सो को यहां पर देखने को मिल जाता है और उपर नीचे करने के लिए यह आप सो को के मिल जाता है जो की काफी ऐच Tucson ट्राइपोट में आप सोब के हईट बी काफी अच्छा देखने को मिल जा की तो अगर आप सो को बाई करना ही तो आःती का बाई कर सकता है इसमें अलग पंवे के पास इसका प्राइज और आप मैं बात करता हूँ कि मैं अपने यूट्यूब वीडियो सूट करने के लिए किस लाइट का यूज़ करता हूँ मैं इस light का use करता हूँ अपने YouTube वीडियो सूट करने के लिए जो कि General Company कहा और इसमें आप सो को तीन स्टेज दिया जाता है जो कि इसमें आप सो को नीचे में यहां पर देख सकते हैं एक पहला हो गया और दूसरा हो गया और तीसरा खुद यह लास्ट वला है जो कि आप सो को तीन स्टेज इसमें आप सो को देखने को मिल जाता जिसे आप हाइट अजस्ट कर सकते हैं और नीचे में आप सो को लेक्स दिया जायता है जिसे कि आप इसे मौंट कर सकते हैं कहीं भी और इसमें आप सो को चेंजिंग भी चेंजर भी दिया गया था इसमें जो कि मेरा चें 100 का है जो कि इसे आप Amazon या फिलिपकार्ट से पर्चेश कर सकते हैं निचे डिस्क्रिशन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा वहां से आप सब जाकर भाई भी कर सकते हैं और आप मैं बात करता हूँ कि मैं अपने यूटूब वीडियो सूट करने के लिए किस माइक का यूज करता हूँ जैसे कि यहाँ पर आप सब देख सकते हैं कि मैं यह इस माइक का यूज करता हूँ जो कि माउनो का है मावनों के इस माइक में यूज करता हूँ और इसका मोडल नमर PM461S है जो कि काफी अच्छा माइक इसमें आप सो को देखने को मिल जाता है और इसमें आप सो को बहुत सारे असेसरीज भी देखने को मिल जाता है जो कि मैं अभी लगा चुका हूँ वीडियो सूट करने के लिए और इसमें आप सोको एक table clamp देखने को मिल जाता है और mic stand देखने को मिल जाता है और इसमें आप सोको mic के पास mic holder भी देखने को मिल जाता है और इसमें आप सोको यहाँ पर देख सकते हैं एक pop filter भी देखने को मिल जाता है और इसमें आपसों को एक cable देखने को मिल जाता है जो कि type A है और इसमें मैं एक converter लगा के type C यूज करता हूं जो कि जिससे कि मैं अपने mobile को directly इससे connect कर देता हूं और जिससे कि मैं अपने video को suit करता हूं और front से आपसों को कुछ ऐसा माइक देखने को मिल जाता है जिसमें आपसों को pop filter के उपर में आपसों को माउनों का logo देखने को मिल जाएगा और मावनों लिखा हुआ आप सो को देखने को मिल जाएगा और नीचे में आप सो को एक scroll build देखने को मिल जाता है जिससे कि आप इसे voice को control कर सकते हैं जैसे कि आप इसे बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं आप अपने voice को इसका काम यही होता है और इसमें आप सोको एक रवर भी देखने को मिल जाता है जिसकी मेरा तूट चुका है मावनों के तरफ से आया था जो और यह मैं अपने घर का यूज करता हूं मावर और इस माइक का अभी प्राइज मुझे याद नहीं है जैसे ही इसका प्राइज में देखूंगा तो उससे स्क्रीन सोट में आप सो को लगा दूँगा मैं एक और प्रोड़क्ट का यूज करता हूं जो की ग्रीन स्क्रीन है नौर्मली मैं इस कुछ इस टाइप का वीडियो सूट करता हूं और मेरा कुछ इडिट करने के बाद इस टाइप का वीडियो बन चुका होता है तो मैं एक ग्रीन स्क्रीन का भी यूज करता हूं जो क कि अप्रॉक्स 3-400 का था ग्रीन स्क्रीन मुझे ऑफर में मिला था और यह आप इतना प्राइज है मुझे आप यह नहीं पता उसका भी लिंक डिस्क्रिक्शन बॉक्स में आप सो को देखने को मिल जाएगा वहां से आप सब जाके बाई कर सकते हैं और माइक का भी आप सो को आप सो को मेरा यूट्यूब सेट्यक्स का सब्सक्राइब कर डिएगा और बेल राके जिरू बॉटेट के हुए तो आप सबस्क्राइब या कर लिएगा तो चल्या फिर नहीं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में